इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल YouTube channel को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
वशिष्ठ भगवान की ओर गुरु विश्वामित्र जी ने देखा। विश्वामित्र जी ने देखा, गुरु जी समझ गए अब इनका कार्य समाप्त, मेरा प्रारंभ हुआ है। तब वशिष्ठ बहु विधि समुझावा। तब
वशिष्ठ
बहु विधि, नाना विधि, ये लाभ ये लाभ, नृप संदेह नाश कह पावा। नृप संदेह तब अति आदर दो तनय बुलाए।
अति आदर दो तनय बुलाए,
हृदय लाई बहु भांति सिखाए। हृदय लाई बहु
सिखाए,
बहु भांति बहु। गुरु वशिष्ठ भगवान ने समझाया, राजन शिक्षा मैंने दे दिया, अब आयुध की दीक्षा और उसके प्रयोग की व्यवस्था यह महर्षि विश्वामित्र जी महाराज मेरे से अत्यधिक श्रेष्ठतम जानते हैं। मैंने अभी आपको कहा इंटर तक बच्चों को घर में पढ़ाओ, व्यवस्था हो तो। इंटर के बाद बच्चे थोड़ा अच्छा बुरा समझने लगते हैं, संग क्या है कुसंग क्या है, बाहर भेज दोगे तभी वो व्यवस्थित रहेंगे। इंटर तक ममता दे करके बच्चों को संस्कार दे करके, संस्कार संग रहने से आता है। क्यों? हम भी विकार के प्रति सावधान रहते हैं और बच्चों में हमारे संस्कार अवतरित होते रहते हैं। सावधानी बहुत आवश्यक है। कह दिया गया, प्रातस्मरणीय डोंगरे जी महाराज ने यहाँ कई भाव प्रदर्शित किए हैं। आइए, प्रभु ने स्वीकार कर लिया। चक्रवर्ती जी महाराज हृदय लगाए, प्रणाम बंदगी। अब देखिए चक्रवर्ती महाराज तो इतना संदेह प्रकट किए, संशय आया, जननी भवन गए प्रभु चले नाई पद। माँ को प्रणाम करके प्रभु ने क्या कहा? माँ गुरु जी के साथ जा रहे हैं, विश्वामित्र बाबा के साथ, शीघ्र लौट कर आते हैं। वहां कुछ नहीं कहना पड़ा, क्यों? विवेक है लौकिक तोरे। चले विश्वामित्र बाबा के साथ में प्रभु सबको प्रणाम करके चले हैं। ताटक बनाया, ताड़का देखी, ललकार करके आगे बढ़ी। चले जात मुनि दीन दिखाई, सुन ताड़का।
क्रोध करी
गुरुदेव भगवान विश्वामित्र जी ने कहा, राम जी ये ताड़का है, अनेक ऋषि मुनियों का भक्षण इसने किया है, मारिए। प्रभु ने सुना, एक ही बान प्राण हरि
दीन जानते निज पद दीना, निज पद दीना।
आदीन जानते ही, तब ऋषि निज नाथ ही जियति विद्या निधि
विद्या निधि कहु विद्या दीनी,
जाते लागन छुधा अतुलित बल।
पिपासा बल तनु तेज प्रकाश।
अब आयुध सर्व समर्थ करी प्रभु निजया।
प्रभु निज आश्रम आनी, कंद मूल फल भोजन भगत
दीन बला अतिबला नामक विद्या गुरुदेव भगवान विश्वामित्र जी ने प्रभु और लक्ष्मण जी महाराज को भेंट की है। आश्रम लाए, कंदमूल फल असंध प्रदान किए। रात्रि विश्राम, प्रातःकाल प्रभु ने प्रार्थना पूर्वक निवेदन किया। मुनिसन रघुराई निर्भय यज्ञ करहु तुम जाई। सुबाहु का अग्निबाण से विध्वंस हुआ। मारीच को बिना फरक असर मार के भगवान ने 100 योजन सागर पार भेजा है। लक्ष्मण जी महाराज ने निशाचरी सेना का संहार किया, यज्ञ संपन्न हुआ। भगति हेतु बहु कथा पुराना, कछु नहीं, बहु कथा पुराना, कहे विप्र यद्यपि प्रभु।
जाना।
कुछ दिन भगवान बाबा विश्वामित्र जी के आश्रम पर वास करते हैं। प्रभु गुरुदेव भगवान के सानिध्य में पुराण इतिहास की कथा श्रवण करते, यज्ञोपरांत सानंद वास कर रहे हैं। जहां आनंद आता है वहां से जाने का मन नहीं करता है। तीर्थों में बड़ा आनंद है, मन तो करता है यहीं रह जाएं, लेकिन रहने से तो जगत चलना नहीं। बहुत काम है, करना भी है। विशेष प्रयोजन होता है तो यात्रा करनी पड़ती है। मिथिलापति जनकराज महाराज ने अपनी लाडली मां जानकी जी का स्वयंवर रखा। पुराणों में वर्णन है, जो शिव बाबा का पिनाक है, उसके लिए वीर लोग वर्ष भर आते रहते थे। कौन तोड़ेगा? दर्शन करते थे, अरे तोड़ना तो दूर, स्पर्श संभव नहीं था। रचना बन गई महर्षि याज्ञवल्क्य जी के मार्गदर्शन में कि क्यों ना एक ही बार सारे वीरों को बुला लिया जाए। हम बड़े वीर हैं, हम बड़े विद्वान हैं, बुद्धिमान हैं, क्योंकि हम अकेले हैं। इसका पता तब चलता है जब बहुत विद्वान बुद्धिमान लोग बैठे हों, फिर भी हम अपनी विद्वता का दर्शन करा सकें, प्रदर्शन नहीं, दर्शन करा सकें। ये बड़ा कठिन है। सारे वीरों का एकत्रीकरण हुआ। यह खबर महर्षि जी के पास आशीर्वाद हेतु आई। हमको आपको अपने बारे में बड़ा साफ रहना चाहिए। कैसे? इस भारतीय समाज में दो प्रकार के समाज हैं, दो प्रकार के दल हैं। एक सत्संग वाला दल है और दूसरा कुसंग वाला दल है। एक आदमी एक ही समय में दोनों दल में एंट्री नहीं मार सकता। कुसंग वाले अपनी मस्ती में मस्त रहते हैं, उनका कोई दोष नहीं है, जैसा उनका प्रारब्ध, उनका जीवन, उनका संग है वैसा करते हैं। लेकिन ये जो सत्संग वाला दल है, बीच बीच में इधर भी मुंह मारता है, उधर भी जाता रहता है। ये बड़ा दोषपूर्ण है। गंगा जी में नहा लो, लौट कर फिर माटी पोत लो, फिर नहा लो, फिर माटी पोत लो, ये नहीं करना चाहिए। हम तय कर लें कि हमको दाल चावल खाना है कि खिचड़ी खाना है। एक चम्मच खिचड़ी भी, एक चम्मच खीर भी, ये जीवन अच्छा। धोते धोते जिंदगी बीत जाएगी। हम बैठे सत्संग दल में हैं और देख उधर रहे हैं। अब हमारे को क्या है, हमसे ज़्यादा मज़े में वो हैं। जब उनके पास जाएंगे तो उनको लगेगा वो नरक भोग रहे हैं। कल भी ये बात मैंने आपसे निवेदन किया था, हम जहाँ हैं हमसे सुखी कोई नहीं। इसका प्रातः सायं अभ्यास करिए। मेरे से भाग्यशाली नहीं, क्योंकि बड़े भाग्य से हमने ये तन पाया, जीवन पाया, ऐसा किसी ने नहीं पाया। दुर्लभम मानुषम देहे, मनुष्य का शरीर दुर्लभ है, उसमें भी भगवान का भक्त होना ये तो देव दुर्लभ है।
मनुष्य का तन पाकर और भगवान की भक्ति हृदय में आ गई, हमसे बड़ा भाग्यशाली कौन है? हम अपने सौभाग्य का स्मरण नहीं करते हैं, हम घूम फिर के अपना दुर्भाग्य लिखते रहते हैं। ये मेरा दुर्भाग्य। अरे भाई, क्या है दुर्भाग्य है? हमसे बड़ा किसी का सद्भाग्य नहीं है, इसका बार बार स्मरण रखो। बड़े भाग्य से ये मनुज तन मिला है, बहुत भाग्य से मिला। बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथ निगावा। यज्ञ में आने की सूचना प्राप्त हुई, खबर मिली। गुरु विश्वामित्र जी ने कहा, राम जी चलते हैं। हाँ, धनुष यज्ञ सुनि रघुकुल नाथा, हर्ष चले मुनि वर के साथ। आश्रम एक देख मग माही, खग मृग जीव जंतु तहना। पूछा मुनि शिला, पूछा मुनि शिला प्रभु, पूछा मुनि शिला प्रभु दे, सकल कथा मुनि
कहा
पूछा शिला प्रभु दे, सकल कथा मुनि कहा। व्यवहार कैसे कैसा होना, किससे क्या कहना, मानस में बड़ा अद्भुत चित्रण है। देखो, भगवान ने पूछा, मुनि ही अकेले गुरुदेव भगवान विश्वामित्र जी से प्रभु ने पूछा और गुरुदेव ने कहा क्या? सकल कथा कही। गोस्वामी जी लिखते नहीं। पूज्यपाद गोस्वामी जी ने जहां जैसी आवश्यकता है कथा सुनाई। क्या श्लेष है, दर्शन करिए। गौतम नारी शाप बस ओपल देह धरी, चरण कमल रज चा कृपा कर। गौतम ऋषि की प्रिया हैं, धीर बुद्धि हैं। ऋषिवर ने आपकी चरण की रज से इनका मोचन कहा है, अस्तु कृपा करिए। बड़ी कथा है, 2 घंटे की कथा है। पर सतपद पावन शोक न सावन प्रकट भई।
तप पुण्य।
संतों के पास, सदगुरु भगवान के पास, श्रेष्ठ के पास बैठिए, पूछिए मत, सुनिए। उसमें से कुछ निकले तो पूछिए, नहीं तो सुनिए चुपचाप। सुनिए सुनिए, गुनिए, चुनिए। प्रभु ने सुना, क्रिया हो गई, शोक न सावन, मां प्रत्यक्ष हुई, जुगल नयन जलधार बही, मां के नेत्र झरझरा गए। क्यों? भगवान का दर्शन करके। दोष दर्शन न करिए। जीव का तो स्वरूप ही है विकारी, दोष तो बहुत है। जो आप में है वो हम में है, वो सब में है। दोष मुक्त तो जीव है ही नहीं। दोष से ही जो जन्म लिया है वो निर्विकारी कैसे रह सकता? बहुत है।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।